क्या आप जानते हैं दोस्तों पेट्रोल को फृर्ज में रख दें तो क्या हुआ ह ब बन पाएगा सभी परकार के त्रेड प्राध पदार्थों का फृर्जिंगु पॉइंट अलग अलग होता है पानी का फ्रेजिंग पॉइंट क्या होता है पानी का फॉर्मूला है इसमें मुखी रूप से हाइड्रोजन और ऑक्सीजन पाया जाता है इसी कारण पानी का फ्रेजिंग पॉइंट होता है जीरो डिग्री सेल्शियस यदि तापमान जीरो डिग्री सेल्शियस पर पहुंच जाए तो पानी बर्फ बनना शुरू हो जाता है यादि तापमान माइनस वन से लेकर माइनस फाइव तक पहुंच जाए तो पानी एक ठोस बर्फ में बदल जाएगा पेट्रोल का फ्रीजिंग पॉइंट क्या होता है पेट्रोल का फ्रीजिंग पॉइंट क्या यानि यदि पेट्रोल को माइनस 60 डिवी सेल्स तापमान पर ले जाया जाए तो उसका बर्फ की तरह जमना शुरू हो जाएगा लेकिन फिलाल यह संभाव नहीं है क्योंकि इंजिनियर्स ने इसा कोई फ्रीजर बनाया ही नहीं कैसा लगा हमारा वीडियो दोस्तों अच्छा